नमस्कार दोस्तों, welcome to knowledge ABC. मैं हूं निखिल और हम लोग class 9 science का gravitation चैप्टर पढ़ रहे थे और आज वाले पार्ट में हम लोग जानेंगे Thrust और pressure के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज शुरू करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से, जो हमारे डेली लाइफ क्वेश्चन है उसको हम लोग देखते हैं और उसके बारे में हम उसका सॉल्यूशन मैं इसके चैप्टर के लास्ट में बताऊंगा, क्योंकि ये सारा Thrust और pressure से रिलेटेड ही क्वेश्चन है। तो चलिए पहले क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं। Have you ever wondered about why a camel can run in a desert easily? कोई भी कैमल को आपने देखा होगा डेजर्ट में बड़ा आराम से चल लेता है। वहीं अगर हम लोग डेजर्ट में चलना चाहिए या फिर कोई दूसरा जानवर अगर डेजर्ट में चलता है तो उसके पैर धंसते हैं, लेकिन कैमल बड़ा आराम से चल लेता है, उसके पैर क्यों नहीं धंसते हैं? जबकि वो भी तो काफ़ी बड़ा जानवर है, फिर भी उसके पैर नहीं धंसते हैं। एक सवाल हो गया। दूसरे सवाल पे आते हैं, जो हमने आर्मी के टैंक्स देखे होंगे उसके पूरा जो चक्के होता है उस पर पूरा चेन, कंटिन्यूअस चेन बंधा रहता है, एक लीवर, एक लेयर जैसा होता है, एक पट्टी जैसा चेन की, वो पूरा उसमें बांध के रखते हैं। ऐसा क्यों रखते हैं? उतना भारी भरकम टैंक है वो मूव करता है, उस पर चेन बंधा रहता है, बाकी दूसरे चीज़ों पे चेन नहीं बंधा होता, वो सिंपल व्हील पे होते हैं। ऐसा क्यों होता है? तीसरा बात करते हैं, अगर किसी बड़े ट्रक की हम लोग बात करें या किसी बस की बात करें तो उसके टायर्स आपने देखोगे काफ़ी चौड़े चौड़े होते हैं और कई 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 ट्रक में तो ढेर सारे पहिए भी लगा देते हैं, किसी किसी में तो अठारह बीस बीस पहिए लगा देते हैं। तो ऐसा क्यों करते हैं हम? ठीक है, तो ये इनका कारण क्यों है, क्यों इनमें जो जो चक्के हैं इनकी जो चौड़ाई है वो नॉर्मल चक्के की चौड़ाई से काफ़ी चौड़ी होती है, एक बात। दूसरी बात कि नंबर ऑफ टायर्स जो है, नंबर ऑफ चक्के जो है वो बढ़ा दिए जाते हैं। ठीक है, तो ऐसा क्यों होता है? दूसरा एक और आखिरी सवाल इसमें एक और आता है कि जितना भी कटिंग टूल है, हमारे किचन का चाकू हो गया या फिर कोई कारपेंटर किसी लकड़ी की चीज़ को बना रहा है या फिर कोई भी कटिंग टूल है, अब मेटल कटिंग हो या हम लोग सब्जी काटते हैं वो हो, चाहे वुड कटिंग टूल हो या फिर जो फार्मिंग में यूज होता है कटिंग टूल, उसका जो ब्लेड होता है, उसका जो कटिंग टूल होता है, उसका जो एंड होता है वो हमेशा शार्प क्यों होता है? हम चाकू को देखें उसका जो एंडिंग होता है वो हमेशा शार्प होता है, ब्लेड होता है। ठीक है, ब्लेड का हमेशा एंडिंग शार्प होता है, वो ब्लंट क्यों नहीं होता? ठीक है, तो ये सारे सवालों का आंसर मिलेगा हमें आज के चैप्टर से। तो चलिए, तो सबसे पहले समझते हैं Thrust kya hota hai. Thrust का डिफिनेशन होता है force acting on a object perpendicular to the surface is known as thrust. Thrust क्या है? ये एक फोर्स है, ठीक है, फोर्स को ही Thrust करते हैं, बशर्ते कि ये फोर्स अगर किसी ऑब्जेक्ट पे परपेंडिकुलर लगे। ओके, अगर किसी ऑब्जेक्ट पे परपेंडिकुलर ये फोर्स लग रहा है तो उसको हम लोग Thrust कहेंगे। अगर हम किसी ऑब्जेक्ट है, जैसे कि मान लीजिए मेरा हाथ है यहाँ पे, अगर इस पे हम लोग ये परपेंडिकुलर दूसरे उंगली से अगर परपेंडिकुलर फोर्स लगाते हैं, ठीक है, ठीक इसके परपेंडिकुलर मतलब हो गया कि 90 डिग्री अबव से, अब ये साइडवेज भी हो सकता है और ऊपर से नीचे भी हो सकता है, कहीं से भी अगर हम इस पर परपेंडिकुलर फोर्स लगाते हैं तो इसको हम लोग Thrust कहेंगे, ठीक है। अब Thrust है, ये एक फोर्स ही है, तो इसका भी जो यूनिट होगा वो भी न्यूटन ही हो जाएगा, क्योंकि ऐसा यूनिट फोर्स का न्यूटन होता है तो Thrust का भी न्यूटन हो जाएगा। तो जितना भी Thrust है, जितने भी जितना भी जहां पे भी Thrust लग रहा है वो सब फोर्स में आ जाएंगे, लेकिन सारे फोर्स Thrust नहीं होंगे। अगर फोर्स किसी एंगल पे लग रहा है तो वो Thrust में नहीं आएगा, अगर perpendicular लग रहा है, बस ध्यान देना वैसा फोर्स जो कि perpendicular लग रहा है, मतलब कि ठीक 90 डिग्री पे लग रहा है, उसको हम लोग Thrust कहेंगे। ओके, अब हम लोग बात करेंगे Pressure की। Pressure kya hota hai? तो Pressure होता है force per unit area acting on an object is known as pressure, ठीक है। किसी भी ऑब्जेक्ट पे अगर जो फोर्स लग रहा है उसको हम लोग उसके एरिया से डिवाइड कर देंगे। किसके एरिया से डिवाइड करेंगे? जो ऑब्जेक्ट का फोर्स लग रहा है, जैसे कि ये surface हो गया, ठीक है, इसके ऊपर से इस उंगली से हम इस पे फोर्स लगा रहे हैं, Thrust लगा रहे हैं चाहे फोर्स लगा रहे हैं, perpendicular लगा रहे हैं तो Thrust बोलेंगे, लेकिन फोर्स ही बोल के चलते हैं। यहाँ पे इस उंगली से फोर्स लगा रहे हैं, ओके। तो इस उंगली का जो surface एरिया, जो ये टचिंग कर रहा है, जो टिप है जो इस हाथ पे टच कर रहा है, वो जो टच का जो एरिया होगा उस एरिया से अगर इसको हम फोर्स को डिवाइड कर देंगे तो जो वैल्यू आएगा उसको हम लोग Pressure कहेंगे। तो Pressure को डेफिनेशन का क्या हो जाएगा? Force per unit area acting on an object is known as pressure, ठीक है। अब देखिए Pressure का इस तरह से फॉर्मूला क्या हो जाएगा, Thrust अपॉन एरिया, कितना फोर्स लग रहा है per unit area, ठीक है। तो एरिया का यहाँ पे यूनिट जो होता है वो पर मीटर स्क्वायर, एरिया का जो यूनिट होता है मीटर स्क्वायर होता है, ओके। हम कहीं कहीं सेंटीमीटर भी स्क्वायर ले लेते हैं, तो ऐसे चलता है। अब यहाँ पे एसआई यूनिट की हम लोग बात करेंगे तो Pressure का अगर एसआई यूनिट निकालते हैं तो फोर्स अपॉन एरिया या Thrust अपॉन एरिया होगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ भी है pressure is equal to thrust upon area, ठीक है। तो Thrust का तो यूनिट हो गया न्यूटन, ठीक है, और एरिया का हो गया मीटर स्क्वायर, ऐसा यूनिट की मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। तो यहाँ पे इसका जो यूनिट निकल के आ जाएगा न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, ठीक है, या newton metre to the power minus two भी लिख सकते हैं या न्यूटन पर मीटर स्क्वायर लिख सकते हैं, दोनों सही है, ठीक है। तो ये इसका एसआई यूनिट हो गया, ओके। लेकिन एक साइंटिस्ट है बेजिस पास्कल करके, इन्होंने Pressure पे बहुत सारा रिसर्च किया था, बहुत सारे लॉ भी दिए थे, तो इनको ऑनर करने के लिए ऐसा यूनिट Pressure का पास्कल से डिनोट करते हैं। होता क्या है, न्यूटन मीटर स्क्वायर ही होता है, जिसको एक शब्द में पास्कल बोलते हैं। जैसे कि आप लोग को याद होगा जब मैंने फोर्स वाला चैप्टर में पढ़ाया था तो फोर्स का एसआई यूनिट क्या होता है, केजी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है, जिसको एक शब्द में न्यूटन एन से डिनोट करते हैं। वही सेम चीज है यहाँ पे भी है। यहाँ पे Pressure का एसआई यूनिट हो गया न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, तो इतना लंबा चौड़ा ना बोल के सीधे पास्कल से बोलेंगे, चीज दोनों एक ही है। तो Pressure का भी कंसेप्ट समझ में आ गया, force acting per unit area on an object is known as pressure, okay. अब यहाँ पे आपको Pressure भी समझ में आ गया, Thrust भी समझ में आ गया और एरिया भी आपको नॉलेज है क्या होता है। एरिया तो आप जानते हैं, किसी भी अगर लेंथ क्रॉस ब्रेथ कर देंगे किसी भी एरिया surface का तो उसका हमको एरिया निकल जाएगा। Thrust क्या होता है, वो एक तरह का फोर्स है, लेकिन वो perpendicular एक्ट होना चाहिए।
और pressure kya hota hai? Pressure force upon area, मतलब thrust अपॉन एरिया, कितना फोर्स लग रहा है पर यूनिट एरिया, और जो सरफेस टचिंग हो रहा है उसका एरिया हम लोग लेंगे। ओके, अब तीनों का रिलेशन भी हमें समझ में आ गया। अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज है यहाँ पे समझना, pressure is equal to thrust upon area. Thrust को हम लोग फोर्स से भी डिनोट करते हैं, फोर्स अपॉन एरिया। कहीं पे मैं फोर्स बोलूंगा, कहीं पे Thrust बोलूंगा, दोनों का मतलब सेम होता है, ठीक है। ओके, अब यहाँ पे एक चीज देखिए, pressure क्या है? फोर्स अपॉन एरिया है। ओके, तो अगर किसी ऑब्जेक्ट का फोर्स को अगर हम लोग बढ़ाते हैं तो pressure भी बढ़ जाएगा, और वहीं अगर किसी एरिया, उस ऑब्जेक्ट का एरिया को अगर बढ़ा देंगे तो pressure डिक्रीज हो जाएगा। मतलब कि pressure जो है वो फोर्स से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और pressure एरिया से इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, ठीक है। एरिया बढ़ाएंगे तो pressure घट जाएगा, एरिया अगर कम करेंगे तो pressure बढ़ जाएगा। ओके, फोर्स में क्या है? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, फोर्स बढ़ाएंगे तो pressure भी बढ़ जाएगा, फोर्स घटाएंगे तो pressure भी घट जाएगा। एरिया क्या है? इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, एरिया बढ़ा देंगे तो pressure कम, एरिया को कम कर देंगे तो pressure ज्यादा, ठीक है, ठीक है, ये दोनों साइड से लागू होगा। तो इनवर्सली और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल के यहाँ पे समझ में आ गया होगा आपको। अब इसी कंसेप्ट का आगे यूज होगा, और जो मैंने शुरुआत में एग्जाम्पल्स बताया था, तो कैमल वाला, टैंक वाला, बस वाला और फिर नाइफ वाला, तो ये चारों अब इसी फॉर्मूला से pressure is equal to force upon area या Thrust अपॉन एरिया, जो pressure का फॉर्मूला होता है या pressure का डेफिनेशन होता है, इससे हम लोग इस सारे क्वेश्चंस का सॉल्यूशन पे जाएंगे। अब एक एक करके सारे क्वेश्चन को देखते हैं तो इससे कंसेप्ट एकदम क्लियर हो जाएगा। सबसे पहले चलते हैं कैमल भाई, भाई साहब के पास। तो कैमल आराम से घूमता है रेगिस्तान में। अब रेगिस्तान की जो बलुआहट जो होती है, बालू होता है, उस पर तो आप चलेंगे तो आपकी पैर धंस जाती है, लेकिन इसकी पैर नहीं धंसती है। क्यों नहीं धंसती है? इसके पैर का आप एरिया देखो, यहाँ पे मैंने यहाँ पे इस पैर के पैर को यहाँ पे जूम इमेज लगाया है। इसका पैर होता है काफी चौड़ा, ठीक है। चौड़ा होने से क्या हुआ, एरिया बढ़ गया। एरिया pressure से इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, मतलब एरिया बढ़ेगा तो pressure कम, ठीक है। इसीलिए वो आराम से चल जा, चल चल जाता है, क्योंकि उसका जो वजन है, जिसके कारण जो वेट है वही तो उसका फोर्स है। वेट क्या होता है? एमजी होता है, mass into acceleration due to gravity, जो मैंने पढ़ाया अभी कुछ वीडियोस पहले। अब यहां पे समझो, जो pressure जो लग रहा है उसके पैर में वो काफी कम हो जाए। क्यों? क्योंकि एरिया बढ़ गया, एरिया से इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है pressure, तो एरिया बढ़ने के कारण pressure कम हो जाएगा, इसलिए उसके पैर नहीं धंसते। और हम चलेंगे, हम लोग चलेंगे तो हमारे पैर का एरिया उसके कंपैरिजन और वेट का रेशियो लेके चलेंगे तो एरिया काफी कम है, इसलिए हमारे पैर धंस जाते हैं। या फिर कोई दूसरा जानवर चलेगा तो उसका pressure, पैर का एरिया कम है, उसका पैर धंस जाएगा और कैमल आराम से चल लेता है। यही रीजन है। अब टैंक की बात करते हैं। अब टैंक जो है वो काफी वजनी होता है, जैसे कि आप लोग पता है टन्स में इसका पांच पांच टन, दस दस टन वेट होता है। ओके, अब इसमें ढेर सारे चक्के तो लगाए जाते हैं, लेकिन उसके साथ एक रोटरी बेल्ट लगा दिया जाता है आयरन का। ये आप देख सकते हैं, ये जो आप बेल्ट देख रहे हैं ये वाला पूरा, ये बेल्ट लगा दिया जाता है। इसके कारण होता क्या है कि ये एरिया को काफी ज्यादा बढ़ा देता है। अब आप समझिए, ये चक्के का जो, जैसे ये कोई चक्का है टैंक का, इसका सिर्फ टिप ना यहाँ पे टच होता, सिर्फ ये वाला पोर्शन को टच होता, ठीक है। उसके कारण आप मान लीजिए दस चक्का भी है तो सिर्फ टिप टिप टच होता। अब यहाँ पे जो बेल्ट आ जाएगा, इस बेल्ट के कारण ये काफी एरिया यहाँ पे ऐसे बेल्ट आ गया। और यहाँ पे मान लेते हैं चक्का ही रहता, सिर्फ मान लेते हैं बेल्ट हटा देते हैं, सिर्फ चक्का ही रहता। ओके, तो चक्के का कितना भी छोटा छोटा पार्ट ही यहाँ पे टच हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे एरिया कम, एरिया कम तो pressure ज्यादा। हम क्या करेंगे, एरिया को ही बढ़ा देते हैं। कैसे बढ़ाएंगे, बेल्ट लगा दिए यहाँ पे, ये जो आयरन का जो बेल्ट कह सकते हैं या चेन कह सकते हैं, यहाँ पे कंटिन्यूअस बेल्ट लगा दिए। अब जो वेट है, वेट तो टैंक का जो वेट है वो वेट उतना ही रहेगा, पांच टन वेट है तो पांच टन ही रहेगा, लेकिन एरिया बढ़ जाने के कारण pressure कम हो जाएगा, जिसके कारण ये आराम से किसी सरफेस पे चल जाएगा। ये किसी अगर जो इसीलिए टैंक को बोला जाता है वो रफ सरफेस पे भी, स्मूथ सरफेस पे भी, रेगिस्तान में भी, बालू वाले सरफेस में भी, या फिर थोड़ा हल्का दलदल टाइप का एरिया है, दलदल नहीं कह सकते हैं, मतलब थोड़ा कीचड़ टाइप का एरिया, तो उस पर भी हर एरिया, हर टाइप के एरिया पे चल जाता है, उतना भारी भरकम होने के बावजूद, ठीक है। वो इसीलिए चल जाता है क्योंकि उसका जो, जो बेल्ट के कारण उसका जो एरिया है वो काफी बढ़ गया, और एरिया बढ़ जाने के कारण उसका pressure कम हो गया, जिसके कारण वो आराम से मूव कर लेता है। अब आते हैं अपने नेक्स्ट एग्जाम्पल पे। यहाँ पे ट्रक्स के बात हुई थी, ट्रक्स की जो चक्के हैं वो नंबर ऑफ चक्के बढ़ा दिए जाते हैं या फिर उसके चक्के को काफी चौड़ा रखा जाता है, दोनों चीज होता है। तो यहाँ पे भी pressure वाला खेल हो रहा है। कैसे हो रहा है, नंबर ऑफ चक्के बढ़ा देने से, नंबर ऑफ टायर्स को बढ़ा देने से और उसकी चौड़ाई को बढ़ा देने से, तो नंबर ऑफ टचिंग पॉइंट कहाँ कहाँ जो टच कर रहा है लैंड पे। अब जैसे कि ये ट्रक को आप देख लो, यहाँ पे ये एक पॉइंट दो तीन चार पाँच और उधर भी चार और, ठीक है, तो यहाँ पे टोटल दस चक्के हो गए। और यहाँ पे टायर का चौड़ाई भी काफी ज्यादा है, इस कारण से एरिया को हमने बढ़ा रहा है। एरिया बढ़ने से क्या होगा, जो pressure से एरिया जो है इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, ठीक है। यहाँ पे आप मैंने पहले ही बताया था जो pressure है वो एरिया से इनवर्सली प्रोपोर्शनल, सेम कंसेप्ट आ रहा है। एरिया को हम लोग बढ़ा देंगे, pressure कम हो जाएगा। तो ऐसा करते क्यों है, एरिया को बढ़ा के pressure कम करने की जरूरत क्या पड़ी? ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि ज्यादा ट्रक पे तो वजन लादा जाता है, ज्यादा से ज्यादा आप वजन लाद दो, उसका वेट को बढ़ा दो, ठीक है, लेकिन उसके कारण हम लोग एरिया को भी तो बढ़ा दे रहे हैं, इस कारण pressure कम हो जा रहा है। दूसरी बात, अगर हम लोग ज़्यादा वेट डाले हैं तो देखते हैं उतना वेट डालने के बावजूद उसके टायर नहीं फटते। क्यों? क्योंकि प्रत्येक टायर पे एरिया बढ़ जाने के कारण जो ओवरऑल जो वेट उस पर आ रहा है वो कम हो जा रहा है, उस पर pressure कम लग रहा है, इसके कारण टायर नहीं फटता और आराम से मूव करता है ट्रक। ओके, सेम कंसेप्ट है, तीनों में सेम कंसेप्ट है। अब यहाँ पे कंसेप्ट थोड़ा सा चेंज होगा। जितने भी कटिंग टूल्स हैं, चाकू से ले लिए आप, ये जो फार्मिंग में जो यूज होते हैं फसल को काटने के लिए, या फिर कोई नेल्स ले लीजिए, ठीक है, नेल्स का भी एग्जाम्पल बहुत अच्छा है।
इसमें सब में जो आप देखे होंगे इसका जो एंड पॉइंट है वो शार्प होता है। जो चाकू होता है जिसका आप यहाँ पे एंड पॉइंट देख रहे हैं एकदम शार्प होता है। यहाँ पे जो कटिंग टूल है ये भी शार्प है। नेल्स का जो टिप होता है वो भी एकदम शार्प है। ऐसा क्यों होता है? अब देखो यहाँ पे अगर हम लोग चाकू से किसी चीज को काटते हैं, जैसे हम एक टमाटर को काटते हैं, ठीक है, तो होगा क्या, हमें अपना हाथ से तो फोर्स लगा रहे हैं, लेकिन अगर जो एज है जहां से वो कट रहा है उसके एरिया को एकदम पतला कर दिया, शार्प करना है मतलब कि एरिया को कम कर दिया जाता है। अब एरिया कम होगा तो क्या होगा, pressure बढ़ जाएगा, ठीक है। अभी तक ट्रक वाला एग्जाम्पल, टैंक वाला एग्जाम्पल, कैमल वाला एग्जाम्पल में एरिया को बढ़ा रहे थे, यहाँ पे एरिया को कम कर दिए। एरिया को कम कर देंगे तो pressure हमारा बढ़ जाएगा। हम आराम से ही फोर्स लगाएंगे, कम ही फोर्स लगाएंगे, लेकिन वहां पे pressure इतना ज्यादा बढ़ जाएगा एरिया कम होने का कि कोई भी चीज आराम से कट जाएगी। इसीलिए तो नेल्स का एग्जाम्पल है, नेल्स का जो टिप वाला पॉइंट है इसका एरिया बहुत कम होता है और इसको हम लोग अगर ठोकते हैं, किसी हैमर से ठोकते हैं तो किसी वुड में वो आराम से चला जाता है। वही अगर हम उल्टा करके ठोकेंगे, जो इसका एरिया यहाँ पे इसका जो हेड है यहाँ पे इसका तो एरिया बहुत ज़्यादा है, हम आप ठोकते रह जाएंगे, किसी जन्म में नहीं ठोकाने वाला, ये कभी नहीं ठोक जाने वाला, क्योंकि यहाँ पे एरिया बढ़ गया। एरिया बढ़ जाने के कारण pressure कम हो जाएगा, हम कितना भी ठोकते रह जाएंगे उल्टे नेल को करके वो किसी लकड़ी में नहीं जाने वाला। वहीं अगर सीधे से अगर हम लोग उसका जो टिप है उसके अगर रख के अगर हम लोग हाथ हैमर से मारेंगे तो एरिया कम, एरिया कम होने के कारण pressure ज्यादा और आराम से वो चला जाएगा लकड़ी में। तो यही रीजन था चारों का। और यहाँ से उम्मीद करते हैं कि आपको ये चीज़ समझ में आया होगा कि pressure और thrust और एरिया में कैसे ये तीनों डिपेंड करता है और कैसे हमारे डेली लाइफ में ये चीज़ें आती है, फिजिक्स कैसे हमारे डेली लाइफ में घूम रहा है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ मजा आ रहा होगा आपको इसमें। अब एक क्वेश्चन बना लेते हैं। ए वुडन ब्लॉक है, a wooden block kept on a table top, ठीक है, टेबल पे वुडन ब्लॉक को रखा गया, okay. The mass of a wooden block is 5 kg, mass 5 kg note down करना है, ठीक है। और उसका डायमेंशन दिया, मतलब कि लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई 40 सेंटीमीटर, 20 सेंटीमीटर और 10 सेंटीमीटर, ठीक है। Find the pressure exerted by the wooden block on the table top if it is made to lie on the table with with its sides of its dimension. तो ये ब्लॉक दोनों जब देख रहे हैं ए और बी वाला फोटो में, दोनों ब्लॉक है सेम, लेकिन हम एक को खड़े एक एक तरीके से रखे हैं और फिर एक दूसरे, मतलब कि हाइट वाइज एक को रख दिए, एक को ब्रेथ वाइज रख दिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं 20 सेंटीमीटर बाई 10 सेंटीमीटर को बेस पे रखे हैं और 40 सेंटीमीटर को हाइट पर, उसका उसको सुला दिए, 40 सेंटीमीटर और 10 सेंटीमीटर बेस पे आ गया और ये जो ब्रेथ था ये 20 सेंटीमीटर इसको हाइट पर रख दिए, मतलब कि एक बार खड़े रखे हैं एक बार पट्टे रखे हैं, ठीक है। तो ये दो तरीके से किए। अब पूछ रहा है इसमें वेट तो दोनों का सेम है, फाइव का फाइव ही केजी है, सेम ही ब्लॉक था। अब दोनों में pressure का क्या डिफरेंस होगा, दोनों पे हम लोग को pressure निकालना है। तो यहाँ पे हम लोग वेट दे दिया है, ठीक है, सॉरी मास दे दिया वुडन ब्लॉक का, तो फाइव के जी मास दे दिया, वो उसके आगे इसमें हम लोग बनाते हैं क्वेश्चन को। तो मास दिया हुआ है फाइव के जी, ओके।
वुडन का जो डायमेंशन है मतलब लंबाई चौड़ाई ऊंचाई 40 centimetre, 20 centimetre, 10 centimetre. When the weight of the wooden block applied thrust on the table, mass है 5 केजी, ओके। अब यहाँ पे ये Thrust लगाएगा, perpendicular force लगा रहा है, इसी फोर्स को हम लोग यहाँ पे Thrust कर रहे हैं। Thrust is equal to force, F is equal to M G. यहाँ पे मास दिया हुआ था, वेट नहीं है, तो वेट निकालने के लिए मतलब कि फोर्स निकालने के लिए यहाँ पे 5 into nine point eight metre per second acceleration due to gravity से एम जी से निकालेंगे तो 49 न्यूटन हमारा Thrust निकल गया। ओके, अब इस वाले का बात कर रहा हूं मैं, लेंथ इंटू ब्रेड करेंगे तो एरिया निकालेंगे बेस का, जो टच है वहां का एरिया निकालेंगे तभी तो pressure से डिवाइड करेंगे। तो एरिया कैसे निकलेगा, 20 इंटू टेन कर देंगे, यहाँ पे रेक्टेंगल है ना, ये इस तरह का एरिया होगा, यहाँ पे नीचे में जो इसका बेस होगा वो इस तरह का होगा, तो इसका एरिया हम लोग निकालने वाले इस पोर्शन का, ठीक है। इस पोर्शन का 20 इंटू टेन कर देंगे, एरिया निकल जाएगा 200 सेंटीमीटर स्क्वायर। इसको मीटर में चेंज कर लेंगे क्योंकि एसआई यूनिट में मीटर चलता है। ओके, 0.02 मीटर स्क्वायर। ओके, यहाँ पे हमारा एरिया निकल गया, यहाँ पे हमारा Thrust या फोर्स निकल गया। अब जो मेन फार्मूला होता है pressure is equal to force upon area, ठीक है, या Thrust अपॉन एरिया। ये फोर्स हो गया 49 न्यूटन लिख दिए और उसका एरिया निकाल के लिख दिए यहाँ पे, दोनों चीज यहाँ पे हम लिख दिए और इसको डिवाइड करेंगे तो आंसर आ गया इतना। इस डायरेक्शन में इस तरह से अगर हम लोग ब्लॉक रखेंगे तो two thousand four hundred fifty pascal या न्यूटन मीटर स्क्वायर इतना का pressure हमें लग रहा है। ओके, ये एक केस का निकला। अब हम लोग बी केस पे जाएंगे। बी केस में निकालने के लिए जो हमारा जो 5 केजी है, इसका जो मास है वो तो चेंज हुआ नहीं, तो मास चेंज नहीं हुआ और acceleration due to gravity mg वो भी चेंज नहीं हुआ, तो फोर्स दोनों केस में सेम हो जाएगा, 49 न्यूटन का ही यहाँ पे फोर्स लगेगा। ओके, लेकिन एरिया में चेंजेस हो रहा है। एरिया में लेंथ इंटू पे 20 इंटू टेन लिए थे फर्स्ट केस में, और इस वाले केस में यहाँ पे 40 इंटू टेन लेंगे, वही लिया यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे एरिया देखिए 40 इंटू टेन ट्वेंटी लिया, एरिया यहाँ पे 40 इंटू ट्वेंटी गलत लिया है, सॉरी। ओके, अगर हम इसको थोड़ा देर के लिए इसको ही 10 सेंटीमीटर मान लें और इसको 20 सेंटीमीटर मान लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे निकल जाएगा 40 इंटू ट्वेंटी सेंटीमीटर। अगर यहाँ पे हम लोग इसका वेट लेते हैं, ठीक है, एरिया लेते हैं, तब यहाँ पे 800 सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा, 0.8 मीटर स्क्वायर। ओके, हाइट यहाँ पे मैं 10 सेंटीमीटर लिया हूँ। ओके, ये 20 नहीं 10 कर दो और यहाँ पे 20 को, तो कैलकुलेशन सही हो जाएगा, फिगर में कुछ गड़बड़ी होगा। तो यहाँ पे आ गया हमारा एरिया, ठीक है। अब इसको वापस से pressure वाला सेकंड केस में pressure निकालेंगे, फोर्स अपने फोर्स अपना 49 न्यूटन ही था और एरिया निकालेंगे तो 0.08 मीटर इसका जो हम लोग अभी निकाल के लाए 20 ऑफ 40 सेंटीमीटर पे बेस पे रहा है। ओके, तो इसका आगे इसको डिवाइड करेंगे छः सौ बारह six point five, six hundred twelve point five newton metre square, तो इतना फोर्स एग्जर्ट करेगा। तो फर्स्ट केस में 2450 न्यूटन मीटर स्क्वायर का फोर्स एग्जर्ट किया था, दूसरे केस में 612.5 न्यूटन मीटर स्क्वायर का फोर्स pressure एग्जर्ट कर रहा है ये। तो किसमें ज़्यादा, तो इस तरह से खड़ा रखेंगे तो यहाँ पे pressure ज़्यादा एग्जर्ट होगा नीचे के सरफेस पे, और इस पट्टे करके रखेंगे तो इसको pressure यहाँ पे कम एग्जर्ट होगा। ओके, तो यही था। और कितना कम ही हो रहा है, तो लगभग 4 टाइम्स का यहाँ पे डिफरेंस हो जा रहा है। तो यहाँ पे आप देख के समझ सकते हैं कि सेम ऑब्जेक्ट था, दोनों का दो वेट था या फिर मास बोल सकते हैं, दोनों का मास सेम था, लेकिन इसको अगर हम लोग नीचे का एरिया को अगर हम लोग बढ़ा देते हैं तो वहाँ पे pressure कम एग्जर्ट होता है। इसीलिए बिल्डिंग्स के फाउंडेशन में जो बिल्डिंग, किसी बिल्डिंग का फाउंडेशन होता है उसका जो बेस होता है उसको काफ़ी चौड़ा रखा रखा जाता है, क्योंकि ऊपर का जो pressure आएगा, ठीक है, वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाए और जो pressure कम हो जाए, एरिया बढ़ जाने के कारण pressure कम हो जाए, ठीक है। इसीलिए नाइफ का भी मैंने एग्जाम्पल बताया, कैमल वाला एग्जाम्पल, सबका एरिया को, नाइफ के एरिया को शार्प रखा जाता है क्योंकि वहां पे pressure बढ़ जाए। उसी तरह से अगर आ, कैमल का बात करें, टैंक्स का बात करें, इसके चाहिए पहिए को चौड़ा रखा जाता है, एरिया बढ़ाया जाता है, तो इस कारण pressure कम हो सके। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। तो वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।